हेलो स्टूडेंट्स, आज अपन बात करेंगे parthenogenesis कि parthenogenesis क्या होता है। अपन देखते हैं कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के दौरान, वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के दौरान नॉर्मली जो ओवम और स्पर्म होते हैं उनमें फर्टिलाइजेशन से युग्मनज का डेवलपमेंट होता है, जो एक तरह से ऑन्टोजेनेटिक डेवलपमेंट के द्वारा वह एडल्ट एनिमल्स में डेवलप होता है। कुछ एनिमल्स में ओवम को स्पर्म के द्वारा फर्टिल नहीं किया जाता है और ओवा, ओवा होता है वो क्लाइमेटिक फैक्टर्स से सेल्फ इंड्यूस्ड होकर डेवलपमेंट को दर्शाता है। अर्थात स्पर्म के बिना, जेनेटिकली सहयोग के बिना केवल ओवम को डेवलप हेतु इंड्यूस्ड कर देता है। इस प्रकार के जो डेवलपमेंट होते हैं वो एम्ब्रियो में मेल के द्वारा जेनेटिकली सपोर्ट प्रोवाइड किया, प्रोवाइड नहीं किया जाता है। इस प्रकार का फर्टिलाइजेशन रहित जो एनिमल डेवलपमेंट को parthenogenesis कहते हैं। यह सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का एक रूप है जिसमें जो सेक्स सेल्स भाग लेती हैं, अतः एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इसको नहीं कहा जा सकता। चार्ल्स बोनेट ने इस सी अर्चिन में parthenogenesis को प्रेषित किया और वीटी ने 1967 के अनुसार जो मेल गैमेट से जेनेटिकली सपोर्ट प्राप्त किए बिना ही फीमेल्स गैमेट से एम्ब्रियो डेवलपमेंट का जो प्रोसेस था उसको parthenogenesis कहा। Parthenogenesis से उत्पन्न एनिमल्स को पार्थेनोट कहते हैं तथा वे फैक्टर्स जो parthenogenesis को प्रेरित करते हैं उन्हें अनिषेक जनन कहते हैं। लॉक्ट ने बताया कि जो फीमेल गैमेट्स होते हैं उनको मेल गैमेट्स से फर्टिल या फ्यूजन की आवश्यकता नहीं होती है। और बोवेरी के अनुसार सी अर्चिन में एग का एक्टिवेशन स्पर्म के केवल एस्टर के द्वारा किया जाता है, जिससे ओवा में डिविजन्स स्टार्ट हो जाते हैं और sperm 4 to 8 cells stage में फर्टिलाइजेशन करता है। Parthenogenesis निम्न प्रकार से हो सकता है। गाइनोजेनेसिस पहला देखते हैं कि स्पर्म और ओवा के संपर्क के द्वारा सक्रिय कर देता है। स्पर्म ओवा को संपर्क के द्वारा एक्टिव कर देता है, परंतु स्पर्म व ओवम के प्रोन्यूक्लियाई का फ्यूजन नहीं होता है। एंडोजेनेसिस, इस प्रोसेस में पार्थोजेनेसिस में फीमेल प्रोन्यूक्लियाई इनएक्टिव हो जाते हैं और केवल उनका प्रोन्यूक्लियाई के द्वारा उनका एम्ब्रियो डेवलप होकर होने के लिए प्रेरित हो जाता है। पार्शियल फर्टिलाइजेशन, इसमें जो ओवा में डेवलपमेंट का उत्प्रेरण होता है वो स्पर्म के किसी भाग के द्वारा किया जाता है। कुछ एनिमल्स में नेचुरल रूप से प्रजनन अनिषेक जनन द्वारा होता है, तो कुछ एनिमल्स में जो parthenogenesis होता है वो आर्टिफिशियल रूप से भी स्टिमुलस द्वारा प्रेरित किया जाता है। इस प्रकार के जो parthenogenesis होते हैं उनको अपन दो प्रकारों में बांट सकते हैं। पहला है नेचुरल parthenogenesis, दूसरा है आर्टिफिशियल parthenogenesis. नेचुरल जो parthenogenesis है उसमें हम देखते हैं कि कुछ एनिमल्स में parthenogenesis हेतु ओवा को प्रेरित करने की आवश्यकता नहीं होती है। नेचुरल रूप से रिप्रोडक्शन के लिए ओवम के बिना फर्टिलाइजेशन कंप्लीट हो जाता है, जैसे कि रोटिफर्स, मॉलफ्लाई, एफिड्स आदि में। वर्टिब्रेट्स में जो parthenogenesis का प्रोसेस होता है वो नेचुरल रूप से और कभी कभार वह नेचुरल रूप से वह कभी कभार ही पाया जाता है। लीडर के अनुसार कोरासियस आर जो आर्टस गैबिलियो है उस फिश में parthenogenesis होता है। तो इसमें अपन देखते हैं कि केवल मादा ही पाई जाती है। लेसर्टा सेक्सिकोला अमेरिकाना जो लिजार्ड है उसमें नेचुरल रूप से रिप्रोडक्शन इसी प्रकार का होता है, जिसमें कुरियर के अनुसार 1926 के अनुसार गिनी पिग में parthenogenesis के द्वारा ब्लास्टोमियर्स स्टेज तक उसका डेवलपमेंट देखा जा सकता है। कुछ एनिमल्स में केवल parthenogenesis के द्वारा ही रिप्रोडक्शन होता है, जबकि कुछ एनिमल्स में parthenogenesis रिप्रोडक्शन के साथ साथ सेक्सुअल टाइप से रिप्रोडक्शन भी करते हैं। इसके बेस पर parthenogenesis दो प्रकार का हो सकता है। एक होता है साइक्लिक parthenogenesis, दूसरा है complete obligatory parthenogenesis. Cyclic parthenogenesis में इस प्रकार का जो parthenogenesis होता है उसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से पूरकता दर्शाता है, अर्थात इन एनिमल्स में पाया जाता है जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी कर सकते हैं। यह parthenogenesis कंडीशन पर डिपेंड करता है, जैसे मिएस्टस में अडेप्टिव कंडीशंस में parthenogenesis, जबकि जब कंडीशंस विपरीत होती हैं तो उसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन वो दर्शाता है। एफिड्स, डेफनिया व रोटिफर्स में भी इसी टाइप की कई पीढ़ियों तक parthenogenesis के पश्चात सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पाया जाता है। यह, ये एनिमल्स ग्रीष्म ऋतु में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं और इसे हम इस तरह से भी कह सकते हैं कि इनके एक साइकिल होती है, जैसे कि, अ, एक parthenogenesis के एक साइकिल के बाद में फिर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा, फिर parthenogenesis होगा, फिर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा। जबकि कुछ एनिमल जैसे गॉल फ्लाइज है, उसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन व parthenogenesis एकांतर क्रम में होता है, यानी एक बार वो होगा तो दूसरी बार होगा, अर्थात एक जनरेशन में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के द्वारा और अगली जनरेशन्स में वो parthenogenesis का प्रोसेस दर्शाती है। और कुछ जो ग्रुप होते हैं उनमें, अ, सेक्सुअल रिप्रोडक्शंस और parthenogenesis एक, अ, उनका कोई रिदम नहीं होता है, कोई क्रम नहीं होता है, साइकिल नहीं होता है, और वो इर्रेगुलर प्रकार का अपना जो रिप्रोडक्शंस का टाइप्स है उसको वो दर्शाएँगे। तो इस प्रकार से ये एनिमल्स में जो, जो साइक्लिक जो रिप्रोडक्शन वो parthenogenesis होता है वो शो होता है, वो वहाँ के डिपेंड करता है कि वो कंडीशंस कौन सी है, उनको सर्वाइव करने के लिए क्या परिस्थितियाँ हैं, विपरीत होती हैं तो वो अपने हिसाब से अपने आप को ढाल लेते हैं और वो अपना जो प्रोसेस है उसको वो कंप्लीट करते हैं। तो इस प्रकार से ये नेचुरल हो, जो parthenogenesis है वो होता है।